Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 4 hindi Arihant workbook का chapter4 papa jab bachche the. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आप भी अपना workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। और मैं आप सभी को एक बात की जानकारी देना चाहती हूँ, अगर आप स्टोरी में इंटरेस्टेड हैं, स्टोरी देखना और सुनना आपको बहुत अच्छा लगता है, तो मैंने अपना एक न्यू चैनल स्टार्ट किया है जिसका नाम है बाल कहानियाँ Hindi. तो आप उसे भी सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जितने भी न्यू वीडियोस अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। papa jab bachche the पाठ आधारित प्रश्न, यानी कि जो चैप्टर में दिया गया है उसी पे आधारित प्रश्न है, ठीक है। तो उसे सॉल्व करना है। उचित विकल्प पर सही का निशान लगाइए। तो यहाँ पर देखिए विकल्प दिया गया है, चार ऑप्शन दिया गया है, उसमें जो सही है उसमें आपको टिक लगाना है। शुरू शुरू में पापा क्या बनना चाहते थे? तो क्या बनना चाहते थे? आइसक्रीम वाला, चौकीदार, डॉक्टर या फिर अध्यापक। तो शुरू शुरू में पापा चौकीदार बनना चाहते थे, तो टिक लगा देंगे चौकीदार में। आइसक्रीम के ठेले का रंग कैसा था? पीला, सफ़ेद, हरा या नारंगी? कैसा था? तो हरा था, हरा में टिक लगाएंगे। पापा आइसक्रीम का ठेला कहाँ खड़ा करना चाहते थे? तो कहाँ चाहते थे? घर के पास, पार्क के पास, स्कूल के पास या फिर स्टेशन के पास। तो कहाँ खड़ा करना चाहते थे? स्टेशन के पास। इसमें हम टिक लगाएंगे। अंत में पापा ने क्या बनने का निश्चय किया? तो फौजी, इंसान, चौकीदार या इनमें से कोई नहीं। क्या बनने का सोचा अंत में उन्होंने? तो इंसान बनने का सोचा, ठीक है, इंसान में टिक लगाएंगे। सही कथन पर सही तथा गलत कथन पर गलत का निशान लगाइए। जब सारा शहर सो जाता है तब चौकीदार जागता है। तो सही, पापा आइसक्रीम वाला बनना नहीं चाहते थे। गलत। एक दिन रेलवे स्टेशन पर उन्होंने एक अजीब आदमी को देखा। सही। पापा चौकीदार और शंटिंग करने वाला दोनों नहीं बनना चाहते थे। गलत। एक दिन पापा ने वायुयान चालक बनने का निर्णय लिया। सही। बॉक्स में से उचित शब्द का प्रयोग करके रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो यहाँ पे बॉक्स में दिया गया है शब्द, इसमें से आपको सही शब्द निकालना है और आपको रिक्त स्थान की पूर्ति करना है, जो नीचे दिया गया है उसमें भरना है। छोटे बच्चों को तो मैं मुफ्त में आइसक्रीम दिया करूँगा। क्या होगा इसमें? मुफ्त, तो मुफ्त लिखेंगे। यह आदमी इंजनों और डिब्बों से खेल रहा था, खेल लिखेंगे। वह चरवाहा बनकर गायों के पीछे घूमते हुए दिन बिताना चाहते थे। चरवाहा, मैं काफ़ी दिन तक इंसान बनकर रह चुका हूँ। इंसान।
ठीक है, तो इस तरह से बना लेंगे। इसके बाद है निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो गद्यांश पढ़ना है और जो नीचे प्रश्न पूछा गया है उसका उत्तर देना है। अंत में एक दिन उन्होंने तय किया कि वह असल में जो बनना चाहते हैं वह है कुत्ता। उस दिन वह दिन भर चारों हाथ पैरों पर इधर उधर भागते हुए अजनबियों पर भौंकते रहे। एक बूढ़ी महिला ने उनके सिर को सहलाना चाहा तो पापा ने उन्हें काटने की कोशिश तक की। पापा ने भौंकना तो बड़ी अच्छी तरह से सीख लिया, लेकिन बहुत कोशिश करने पर भी वह अपने पैर से कान के पीछे खुजाना नहीं सीख पाए। ठीक है, अब देखिए प्रश्न है कि पापा असल में क्या बनना चाहते थे? तो क्या बनना चाहते थे? कुत्ता। पापा दिन भर क्या करते रहे? चारों हाथ पैरों पर इधर उधर भागते हुए अजनबियों पर भौंकते रहे। बूढ़ी महिला के साथ पापा ने कैसा व्यवहार किया? उन्हें काटने की कोशिश तक की। ठीक है, उचित विकल्प पर सही का निशान लगाइए। पिताजी इधर उधर भागते हुए किन पर भौंक रहे थे? परिवार के सदस्यों पर, पड़ोसियों पर, अजनबियों पर या फिर रिश्तेदारों पर। तो किस पर भौंक रहे थे? अजनबियों पर। टिक लगाएंगे। पिताजी ने क्या अच्छी तरह से सीख लिया था? काटना, भौंकना, खुजलाना या दौड़ना। तो भौंकना सीख लिया था, इसमें टिक लगाएंगे। अति लघु उत्तरीय प्रश्न, पापा के अनुसार चौकीदार बनने का क्या फ़ायदा था? क्योंकि जब पूरा शहर सोता है तब चौकीदार जागता है। ठीक है, स्टेशन पर अजीब खेल खेलने वाला व्यक्ति कौन था? संटिंग करने वाला। आइसक्रीम बेचने के लिए पापा ने कौन सा समय चुना? सुबह का। जब पापा कुत्ता बनकर बैठे हुए थे तो वहाँ से कौन गुजरा? फौजी। उसके बाद है लघु उत्तरीय प्रश्न, पापा आइसक्रीम बेचने वाला बनने की बात पर क्यों अड़े रहे? तो पापा आइसक्रीम बेचने वाला बनने की बात पर अड़े रहे क्योंकि उन्हें यह काम करना पसंद था। सेंटिंग किसे कहते हैं? देखिए सेंटिंग किसे कहते हैं? तो रेलगाड़ी को दूसरी यात्रा के लिए तैयार करने को सेंटिंग कहते हैं। फौजी ने पापा से क्या पूछा और उन्होंने क्या उत्तर दिया? फौजी ने पूछा, क्या तुम जानते भी हो कि इंसान किसे कहते हैं? और फौजी ने उत्तर दिया, इसके बारे में तुम खुद सोचो। ठीक है, इसके बाद है कि पापा ने किस जवाब को सबसे अच्छा माना और क्यों? तो मैं इंसान बनना चाहता हूँ। ठीक है, इसके बाद है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, पापा आइसक्रीम बेचने और संटिंग करने का काम एक साथ कैसे करते? वह सुबह में आइसक्रीम बेचते और फिर संटिंग करते, फिर वे आइसक्रीम बेचते और उसके बाद संटिंग करते। ठीक है, पापा को अफसर की कौन सी बात समझ में आ गई थी, उसका क्या परिणाम हुआ? तो पापा को यह बात समझ आ गई कि एक अच्छा इंसान बनना चाहिए। papa jab bachche the कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? तो क्या शिक्षा मिलती है? हमें यह शिक्षा मिली कि हमें एक अच्छा इंसान बनना चाहिए। ठीक है, उसके बाद है भाषा आधारित प्रश्न। नीचे दिए गए नीचे दिए गए शब्दों का अर्थ लिखिए तथा वाक्यों में प्रयोग कीजिए। ठीक है, इधर अर्थ है, इधर वाक्य है, वाक्य में प्रयोग करना है। मुफ्त, तो बिना मूल्य के, इसका क्या हो जाएगा? वाक्य बनाएंगे तो मुफ्त का क्या अर्थ हुआ? बिना मूल्य के। वह सामान मुफ्त की है। हैरानी यानी कि आश्चर्य। अब इसका क्या वाक्य बनाएंगे? मुझे उसकी बात सुनकर, मुझे उसके उसका बात सुनकर आश्चर्य हुआ या मैं आश्चर्य में पड़ गया। ठीक है, यह बहुत सारा वाक्य बन सकता है, तो आप और भी बना सकते हैं। समस्या, तो कठिनाई, यह तो बहुत बड़ी समस्या है। ठीक है, इसके बाद है स्टेशन, तो रेलगाड़ी के ठहरने का स्थान। इसका क्या अर्थ हुआ? रेलगाड़ी के ठहरने का स्थान। आज राम रेलवे स्टेशन गया। चरवाहा, पशु को चराने वाला, वह तो एक चरवाहा है। अजनबी, अनजान, वह आदमी अनजान है। अफसर, अधिकारी, मेरे पापा अफसर हैं। ठीक है, इसके बाद है नीचे लिखे शब्दों की जगह और कौन सा शब्द प्रयोग किया जा सकता है, खाली स्थान पर लिखिए। कोशिश, कोशिश का क्या हो जाएगा? प्रयत्न। असल का वास्तव, मज़ेदार का आनंदमय, यात्रा का सफ़र, काम का कार्य, मुश्किल का परेशानी। ठीक है, इसके बाद है जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं वे सर्वनाम कहलाते हैं। निम्नलिखित गद्यांश में आए सर्वनाम शब्दों को छांट कर लिखिए। जब पापा के माता पिता ने यह सुना कि वह आइसक्रीम बेचने वाला बनना चाहते हैं तो उन्हें बहुत हैरानी हुई। उन्हें यह बात बहुत मज़ेदार लगी और वे खूब हंसे, लेकिन पापा इसी बात पर अड़े रहे कि वह यह काम करेंगे। ठीक है, अब देखिए इसमें आपको सर्वनाम शब्द चुनना है। तो सर्वनाम हम उन्हें कहते हैं जो कि संज्ञा के बदले में आए। ठीक है, जो संज्ञा के स्थान पे आए उसे सर्वनाम कहते हैं। तो इसके स्थान पे क्या आता है? जैसे कि वह, उन्हें, यह, वह। ठीक है, तो ये सारा हो जाएगा। उसके बाद है नीचे दो अलग अलग वाक्य दिए जा रहे हैं, आप और शब्द का प्रयोग कर उन्हें जोड़कर एक वाक्य बनाइए। वह ठेले को लेकर घूम सकते हैं, जितना मन चाहे उतनी आइसक्रीम भी खा सकते हैं।
तो इसे कैसे बनाएंगे वाक्य? तो वह ठेले को लेकर घूमता और जितना चाहे उतनी आइसक्रीम खा सकते थे। तो यहाँ पर आपको और शब्द, और को जोड़ के एक शब्द बनाना है, ठीक है, एक सेंटेंस बनाना है। तो इस तरह से बनाएंगे। उन्हें यह बात बहुत मज़ेदार लगी, वे खूब हंसे। उन्हें यह बात बहुत मज़ेदार लगी और वे खूब हंसे। ठीक है, पाठ के आसपास, इसमें है पाठ के आसपास, क्या आपको अपने घर में कुत्ता पालना अच्छा लगता है? यदि हाँ तो क्यों? तो इस इस क्वेश्चन का आंसर आप खुद देंगे। ठीक है, तो जैसे कि अगर कुत्ता पालना अच्छा लगता है, बहुत किसी को अच्छा लगता है, तो क्यों अच्छा लगता है, क्यों पालना चाहते हैं? ठीक है, तो इसे लिखना है। आप बड़े होकर क्या बनना चाहते हैं और क्यों, सोच कर लिखिए। तो आप क्या बनना चाहते हैं, डॉक्टर, इंजीनियर या टीचर, ठीक है, जो भी बनना चाहते हैं तो वो आप सोच कर लिखिए। तो इसका आंसर आप खुद देंगे। ठीक है, तो ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो चुका है workbook. तो कैसा लगा आपको पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि एनसीईआरटी से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.